अगला सवाल माईक नमबर तीन से वहाँ पर कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं माईक नमबर तीन से नमस्कार मेरा नाम हरीपाद विश्वास मैं बंगल मालदा गाजोल साया हूँ मैं एक रिटायर खोजी हूँ और आभी मैं प्राइमरी टीचार हूँ हम कहीं भी देखते हैं कोई भी धरम में बेगुनाओं को कोई कातिल करना जुलूम करना ये नहीं लिखा लेकिन हम देखते हैं दुनिया में कहीं भी मुस्लिम हो या हिंदू हो बेगुनाओं को पर जुलूम करते हैं ओ धरम का प्रचार पर जहापर देखिए मुस्लमान ज इससाव को बहुत अच्छा सवाल है कि धर्म के नाम पर कतल हो रहा है जां मुसलमान मेज़ॉरी में तो हिंदू कतल होता है जैंडू मेज़रटी में तो मुसलमान के ऊपर पर गतल होता है, ऐसा क्यूं? खुदा ने एक धर्म क्योंने बनाया? बहुत अच्छा सवाल है, कुरान में लिखा है, सुल्य अलिम्रान में, सुरा नम्बर तीन, आयत नम्बर उन्नीस में, इन्न दिना इंद लाह अलिस्लाम, अल्ला सुभानाव ताला के नजदीक एक ही दी बेजा, लेकिन वक्त गुजड़ते हुए, लोग इसमें तबदीली लाए, इसलिए खुरान मजीद में लिखे, अल्ला ने एकी दीन बेजा, एकी धर्म बेजा, वो है अमन हासिल करना, अल्ला सुभानाव ताला के एकामात के मताबिक, इसे कहते हैं, इसलाम, आप चाह अर अल्ली रिलिजिन, और अल्ला सुभानाव ताला ने हर दोर में पैगंबर भीजे, लेकिन जितने भी पैगंबर आये थे, वो सिर्फ अपने वक्त के लिए महदूद थे, और अपने लोगों के लिए थे, और जबी भी पैगंबर भीजे, जबी भी किताब नाजिल हुई, लोगों ने किताब को बदला, और उसमें तब्दिली लाएं, और एक नया मख़ब पैदा हो गया, एक नया दिन पैदा हो गया, तो आल्ला ने एक नहीं किताब बेजी, ушमे और पबेजा, और छंद साल के बाद, थे, 12 साल, 15 साल के बाद, उसमें तब्दील लिए आएं, लोग ने अपने फाइदे के लिए उसे बदला, और एक नया मदब पैदा हो गया, एक नया धर्म पैदा हो गया, इस तरीके से, अल्ला ने कई किताबे नाजिल की, और हमारे रसूल फर्माते है, मुहम्मद स्थल्लाव सल्म, अल्ला ने एक लाग चौबीस जार पैगंबर इ भीजी, और इसमें अल्ला तर्माते है, क्योंके ये आखरी किताब है, ये सिर्फ मुसल्मानों के लिए नहीं, सिर्फ अर्बों के लिए नहीं भीजी थी, बलके सारी इनसानियत के लिए भीजी थी, और क्योंके ये आखरी किताब है, ये महदूद नहीं, दस साल के लिए, हजार साल के लिए जब तक क्यामत आएंगी उस वक्त तक के ये किताब सही रहेंगी और क्यूंकि मुम्मा स्वालों अखरी पैगंबर थे वो सिर्फ मुसल्मान या अरबों के लिए ने भीजे गे थे वो सारी दुनिया के लिए भीजे गे थे तो आज जो भी इनसाने चाहे वो हिंदुस्तान में हैं चाहे पाकिस्तान में चाहे साओधी अरबिया में चाहे युएसे में चाहे इंग्लेंड में उसे आखरी पैगाम अल्ला का खुदा का उसके अपर अमल करना चाहिए वो एकुरान और आखरी पैगंबर मुम्मा स्वालों पर अमल करना चाहिए फि सर मेरे को तो पता नहीं मैं बंगाल साया हूं किशन गंज का नहीं है लेकिन आज सुबा को जब हमारे हिंदू जितने इदारे के प्रेसिडेंट से चेर्मेन थे वो कह रहे थे किशन गंज में 65% 65% मुसल्मान है और 35% हिंदू है उसके बावजूद इस किशन गंज ये मिसाल हिंदूस्तान में कि कभी भी हिंदू मुस्लिम का राइट नहीं हुआ धर्म के नाम पे किसी मुसल्मान ने कोई हिंदू को ना गतल किया ना हिंदू ने मुसल्मान को गतल किया एक पॉलिटिशन M.L.A. साब कह रहे थे खाली वोटिंग के टाइम पे कभी कभी होते के फसाद नहीं हुए तो यह मिसाल है कि मेजॉरिटी में होने के बावजूद आप देखते कितना अमन है और आप खुशने सीब है कि मीडिया यह अमन को खराब नहीं कर रही मीडिया को पता चल जाएंगा मुसल्मान अमन से रह रहे तो आपके अमन और शांती को अशांती मे बदल देंगी सबसे अच्छी मिसाल है कश्मीर कश्मीर में देखो क्या हो रहा है मीडिया आप देखेंगे मीडिया इतना उसके पीछे लग गई कि शांती को अशांती में बदल दी तो मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि किशन गंज का माहौल अमन रहे आप मीडिया से एक ही दीन भेजा है वो है अमन हासिल करना इश्वर भगवान अल्ला के जो भी एकाम आते उसको अमन में लानी के बाद और हर इंसान अगर ये ढूंडे के सई इश्वर कोन है और उसका कहना क्या है तो इंशाल्ला दुनिया में अमन रहेंगा लेकिन कई लोग नहीं चाहत का दुनिया में अमन रहें इसी लिए वो देखते हैं इस हमारे हिंदुस्तान में सारी दुनिया में हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा मदब के नाम पर राइट्स होए दंगे फसाद होए और इसका मैं ब्लेम दालता हूं हिंदुस्तानी नागरिक पे इन्दुस्तानी से लिए लेकिन हम पर हकूमत की उनकी पॉलिशी ती डिवाइड एंड रूलू हिंदू मुस्लिम को डिवाइड किया और हम पर राज किया अंग्रेश तो चले गए अपनी राज नीती छोड़ गए पीछे इसलिए मैंने एक तक्रीर किया हूँ इस टेररिजम मुझसे मॉनापली और कहा जितने भी आप दंगे फसाद देखेंगे दुनिया में जितने भी टेरिस्ट एक्ट डायरेक्ली और इंडायरेक्ली कहीं न कहीं का दिशना का हाथ है बापरी मस्जिद लो चाहे गुजरात लो चाहे 911 लो चाहे अफ्गानिस्तान लो चाहे इराक लो चाहे पैलेस्टाइन लोग, इस सब में राजनीती का हाथ है, लोग चाहते कि हमारे वोड बैंक, वोड बैंक में लोग हमें वोड दे, तो सबसे आसान तरीका है, कि आपस में लड़ाओं मधब के नाम पर, ने तो आम तोर पर मैं समझता हूं, हिंदुस्तानी जो नागरिक है, हिं करना चाहते हैं, इसलिए आप देखते हैं, कि एक मिसाल है, और मैं धर्कास करूँगा, कि इस अमन को इन्शाला बरकरार रखे, आप भक पे रो, आपको वोड मिलेंगा, यहां ने मिलेंगा, उपर तो सीट मिलेंगी, मैं हमेशा पॉल दिशन से कहता हूं, आप भक पे जम साल, 80 साल, कितने साल जिये हैं, उपर की तो पॉमिनेंट सीट हैं ना, यह सीट को छोड़े, आखरत के सीट के सिकर कीजिए, इसलिए जो इश्वर का पैगाम है, खुदा का पैगाम है, अल्ला का पैगाम है, हक पे रहिए, और हक का साथ दीजिए, चाहे आप को यहां सीट की मिली का ने मिली, आखरत में तो मिलेंगी और हमेश आपके साथ रहेंगी, अब दन से गुष्टन, सामयन से गुजारिश है कि जो जहां पर हैं, वहीं बैठ जाएं, आगे बढ़ने की कोशिशने करें, पर रिशानी हो रही है, संजीत की का माहूल बनाया रखें, जो जह मेरा नाम हैरुमा गुपता, और मैं ग्राजुएट कर चुकी हूँ, मेरा सवल है कि अगर एक मुसलिम लड़का और हिंधू लड़की के खर में नावाच परें, और हिंधू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करें, तो ये क्या जायज है या नादाद है? जैन का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुसल्मान लड़का हिंदू लड़की से शादी करता है तो क्या वो मुसल्मान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है और क्या वो लड़की मुसल्मान के घर में पूजा कर सकती गैने सबसे पहले कुछ शरायत है हर चीज़ के आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पाईया रखेंगे साइकल का एक पाईया रखेंगे ट्रेक्टर का तो गाड़ी चलेंगी क्या नहीं चलेंगी या चारो साइकल कर दो या चारो ट्रक्टर कर दो इसलिए खुरान की आयत सुरे बक्रा की सुरा नमबर दो आयत नमबर दोसो एकीस में आल्ला तला फरमाते है कि आप मुश्रिका से शादी नहीं कर सकते जब तक वो इमान न लाए मतलब जो गैर मुस्रिका से बहतर है और आगे आयत कहती है कि लड़कियां मुश्रिक लड़के से शादी नहीं कर सकती जब तक वो इमान न लाए एक मुमिन आदमी चाय कितना भी बसूरत हो वो बहतर है बनितबर जो शिर करता है इसकी वज़े यह है कि इसलाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के इलावा किसी को और पूछते है किसी और की अबादत करते है ये सबसे बड़ा गुना है और अला तला अला तला फर्माते है सुर निसा में सुरा नमबर 4 आयत नमबर 48 में और सुरा निसा सुरा नमबर चार आयत नमबर 116 में कि अगर चाहे तो कोई भी गुना को माफ कर सकता है लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेंगा अगर एक इनसान मुश्रिक जैसा मर गया तो अल्ला ताला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता क्योंके मुश्रिक वो शक्से जो शिर्क करता है और ये सबसे बड़ा गुना है क्योंके हमारा खालिक हमारा मालिक, हमारा इश्वर, हमारा खुदा, हमारा भगवान अगर हम उसको गाली देंगे ये सबसे बड़ा गुना है जिसने हमें जिन्दगी दी जिसने ये सारी चीज़े हमीदी दुनिया में अगर हम उसको गाली देंगे उसके इलावा किसी और की अबादत करेंगे ये शिर्क हुआ तो इसी लिए इसलाम में इजाज़त नहीं है कि एक मुस्लिम लड़का या लड़की कोई मुश्रिक लड़का या लड़की से शादी करे तो इजाज़त नहीं है जहां तक कि सवाल है कि एक आम मुसल्मान हिंदू घर में नमाज पढ़ सकता है अगर उसके सामने कोई मूर्ती नहीं है तो नमाज कहां भी पढ़ सकता है अगर जगा साफ है हमारे रसूल मुसल्मान तो फर्माते कि सारी दुनिया सारी धरती मूमिन के लिए मस्जद है शारी दुनिया आप काम भी नमाज पढ़ सकते देखना चाहिए कि साफ है आप नमाज पढ़ सकते तो ये आप जाके अगर हिंदू का घर्म में जाते हैं और वह साफ पर कोई मूर्थी आगे नहीं है नमाज पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है जरूरी नहीं है कि आपको शादी करना चाहिए फिर आप नमाज पढ़ सकते शादी करने की जरुवत नहीं है नमाज पढ़ने का है अगर साफ जगा है तो कोई हर दे इसलिए शादी के लिए शर्थ है कि दोनों का इमान हो और अगर आप हिंदू मख़ब पढ़ेंगे जो मैंने पहले पेश किया पहला जो सवाल था भाईसाब का और मैंने कहा हिंदू मख़ब में जो यह लिखा है ना तस्पति मास्टी उस इश्वर, उस भगवान, उस खुदा का कोई अक्स नहीं कोई मूर्त이 नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई painting नहीं, कोई portrait नहीं, कोई idol नहीं, कोई statue नहीं अगर ये मान ले, कि कमस कम जो यक्सा है हिंदू और इसलाम के मजभी किताब में कमस कम उसके उपर अमल करे तो अक्सर हमारे मुश्किला दूरो जाएंगे जो यक्सा नहीं है उसको कर डिसकस कर सकते और अगर आप तैकीक करते है तैकीक करते हिंदू मजभी किताब पढ़ते और इसलाम मजभी किताब पढ़ते दोनों में लिखा है खुदा एक है दोनों में लिखा है खुदा के कोई अखस नहीं है दोनों में लिखा है के खुदा के कोई बुत नहीं है दौनों में लिखा है कि खुदा के लावा किसी और की अबादत नहीं करना चाहिए दौनों में लिखा है कि आखरी पैगंबर मुहमब dus Day-5 में दौनों में लिखाoking कि अज्प शराब नहीं पीना चाहिए मैं हवाले दे सकता हू tort और मैं तक्रीर रहे दिया हूं सिमिलाइटी बीट्वीन इस्लाम एं हिंदूइजम इस्लाम और हिंदूइजम में एक्सानियत दोनों किताब में आप अगर पढ़ेंगे कुरान मजीद में सुरे माईदा सुरा पांच आयत नमर नबे में लिखा है कि शराब पी नहरा में अम मनुसमिती चैप्ट नमर नाइ क्या आपके लिए हरा में मरावा गोश खून सुर का गोश और वो खाना जिसके ओपर अल्ला के इलावा किसी और का नाम लिया गया है आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे उसमें भी लिखा है क्या सुर का गोश खाना हरा में अगर आप तहकी करेंगे काफी अक् में सुना नंबर 24 आयत नंबर 331 के अंदर हिजाब के बारे में आउरत को अलम्दलिल्ला हिजाब में होना चाहिए उसका जिसम तिर्फ जो दिख सकता है वो चेहरा और हतेली तक के आप अगर हिंदु मजब किताब पढ़ेंगे रिगवेज द्रिगवेज बुक नंबर 8 में लिखा है और रिगवेज बुक नंबर 10 में भी लिखा हुआ है कि आउरत को अपने सिर्क के पलों को जालना चाहिए चेहरे पे रिगवेज में भी लिखा है कि जब मर्द को देखे तो नजर नीचे करना चाहिए ये कुरान मजीद में लिखा है सुने नूर सुना नंबर 24 सायत नंबर 331 कि जब भी कोई खातून मर्द को देखती है जो उसका शोहर या करीब जिखता नही है और जब भी कोई मर्द को और और अवरत को देखता है और खरीब जिखता नही है तो उसे नज़र नीचे करना चाहिए तो इस तरीकिता प्हकिक करें ये जो यकसानियते उसके उपर तो अमल करो तो यकसानियते हिंदू और इसलाम मजब में जो मजबी किताब में लिखा है लेकिन अफसोस की बात है कि मजब के ठीकेदार ये चीज़ का जिकर ही ने करते क्यों? इसलिए मैं हवाले देता हूँ मैं कोई आलम नहीं हूँ मैं कोई पंडित नहीं हूँ मैं अपने आपको तालिब इल्म कहता हूँ लेकिन मैं हमेशा हवाला देता हूँ तो किसी को भी शक है किसी को भी शुभा है तो घर पे जाके चेक कर सकता है यह इंटरनेट पे जाईए आप टाइप करो वेज भी इंटरनेट के उपर है खुरान में इंटरनेट के उपर है टाइप करो रेफरेंट टाइप करो आपका हवाला मिल जाएगा तो इसलिए गाड़ी चलने के लिए दोनों का जो rules and regulation है वही होना चाहिए इसलिए दोनों लोग मुमिन होना जरूरी है खुब दानसर कुष्टिन अब हम सवाल करने का मौका देते हैं